असन अली कमाल थे और सबसे कमाल तो मुझे वो लगा जब नवाज ने विकेट निकाला बास दे ले देगा और उसके बाद इमामोल हक ने आके पुच्छी ले लिया हाँ वो गिली वाली पुच्छी पकड़ के ऐसा किया था उनको मतलब बाबर भाई को किया होता समझ में आता बस्पन का प्यार मेरा दूर नहीं जाना लेकिन नवाज भाई को चीक है आज नवाज ने बैटिंग बैच्छी की तीम करने वाला था कि यार इतना इजी कैंट छोड़ने बाद कैसे खिक्या रहे हो मतलब थोड़ा तो हरस के मन म कि चचा यार थोड़ा शरम करो यार मतलब इतना इजी कैंट छोड़े आज विल्डिंग अच्छी चले थी बड़े दिनों बाद तो पाकिसान की विल्डिंग अच्छी थी लेकिन फिलाल पाकिसान एक्यासी रन से जीता है और ये भारत में उसकी पहली जीत है किसी भी टी देखा और उसके बाद इमामोल हक ने आके पुच्छी ले लिए हाँ वो गिली वाली पुच्छी पकड़ के ऐसा किया था उनको मतलब बाबर भाई को किया होता समझ में आता बसपन का प्यार मेरा दूर नहीं जाना लेकिन नवाज भाई को चीक है आज नवाज ने बैटिंग बच्छी की थी तो पुच्छी मिल गई तो कोई बार ने हमारे हाँ रनवीर सिंग सब को करते रहते हैं धोनी को पकड़ के उसने पुचे लिए हम तो दोनी का सोचे थे कि विचारा ऐसे दोनी खड़ती ही करते हुए और गाल प्यार के वो भी गीला करके गया लेकिन आज के दन जो है वो बास दे ले दे के नाम परेगा यार कमाल की शक्सियत कमाल की प्लेयर और जितनी तारीफ उस बंदे की जाए चार विकेट आज उसने निकाले और फिर 67 रन 68 बॉल ने बनाए और एक बड़ा मेसेज जो है उसने दिया नीदलैंड के लिए आने वाले टाइम में बड़ा सार बनने वाला विकरम जीत सिंग जो है उन्होंने भी बड़ा मेसेज दिया 65 रन बनाए नीदलैंड में रहते ह पजाब में उनका घर है जब वहाँ बहुत ठंडिया होती है तब वो चले आते हैं यहाँ पर और यहाँ भी रहते हैं तो यहाँ वहाँ बड़ा इची बात है कि कमाल की चीज़ है हमने आपको स्टैड़ी बताया था कि बास दिल इदे के पिता जी जो है 19 बॉल डक जीरो पे गए थे पाकिस्तान इखिलाब 1996 में आल लॉंडा विकेट भी निकाला था रन भी बना रहा था इंडिया इखिलाब 2003 में इनके पिता जी ने चार विकेट निकाले थे तो अच्छा है आज फादर बहुत प्राउड होंगे इनक यूपर बास दिल इदे क्यूपर होना भ चाहिए है वैसे ही प्राउड होंगे जैसे आज पाकिस्तान जो है हारस रोग पर प्राउड होगी ऐसा पाइसों ओवर बढ़ियां तैयार उसी ओवर मैश बल्टा था जब चौका पड़ा फिर आके विकेट लिया फिर डॉट और फिर एक कैच चुड़ गया था तो वह ए लैंड खेल रहे थे तो बाजदे लिदे को हारस रोफ ने पेस गिन मारी और उनकी चाहिए लेफ्ट आई जो थी उसके नीचे बॉल लग गये तो पूरा खून-खून-खून हो गया था आज उनको मौका मिला तो एक चुका मारा और बतलब उन्होंने रिस्पेक्ट अन कर काफी इंट्रेस्टिंग हो सकते हैं आई-पिल में भी शायद हम उन्हें देख सकते हैं तो यह रहा लेकिन मेरे इसाब से कई और चीजे भी अच्छी रहे जिसे शदाप खान की थोड़ी वापसी आज हुई एक ही विकेट निकाला हाला कि अभी भी हो कंसरन है मुझे लग जालते हो और यही पाकिस्तान के लिए शायद सबसे बड़ा उम्मीद वारा है क्योंकि इनकी अच्छी या गेनवाजी के चलते पाकिस्तान काफी इंप्रूव हो जा रहा है और खास वर पर हसन अली साथ ओवर एक मिडन तैंटीस रन दो विकेट नो ओवर तिरालीस पिती बड़ रहा है साउट शकील बहुत अच्छी बल्यवाजी की मैं परसनली उनसे बहुत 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 इंप्रेस हो गया हूँ बाकी रिज्वान अपने करियर के बेस्ट वाम में पाकिस्तान को जो सबसे बड़ा टेंशन है वो खाली है फकर जमान का फकर जमान नही अबदुल्ला, शफी, क्या फकर जमान हला कि शफी को भी मौका मिलता है तो वो भी नहीं चल पाते हैं लेकिन शफी को लिकर ही लोग है कम से कम उम्र है आप आगे खिला होगे शायद वो अच्छा खिल जाए लेकिन क्या फकर को अगले मैश में रखना चाहिए मतलब वैसस कहानी है लेकिन ठीक है मतलब पाकिसान जीता है बढ़ियां है अब उनके मिड ये